हाई फ्रेंड्स वेलकम टू किब्रियास किचिन आज मैं आपको ब्रेड रसमलाई बनाने की रेसिपी बताऊंगी ब्रेड रसमलाई बहुत ही आसानी से घर में बन जाती है और इसका टेस्ट बिल्कुल मार्केट मिलने वाली रसमलाई की तरह होता है और यह बहुत ही टेस्टी और डिलिशेस बनती है अगर आप किसी को यह बना कर सर्फ करेंगे तो वो मार्केट मिलने वाली रसमलाई और इस ब्रेड रसमलाई में डिफरेंस नहीं कर पाएगा तो आए देखते हैं कि इसके लिए हमें क्या इंग्रेडियन चाहिए इसके लिए हम लोग को चाहिए 1 kg फुल क्रीम मिल्क इसके लिए फुल क्रीम मिल्क ही यूज करें फैट फ्री वाला मिल्क ना यूज करें वनना ये इतनी डेस्टी नहीं बनेगी 7-8 हम लोग को चाहिए ब्रेड के स्लाइस एक किलो दूद में 7-8 रसमलाई बहुत आराम से बन जाएंगी थोड़ी सी केसर चाहिए हम लोग को 30 ग्राम तक सुगर चाहिए और कुछ ड्राइफ फूर्ट चाहिए हम लोग को थोड़े से काजू, थोड़े से बादाम और थोड़े से पिस्टा इसमें से जो आपके पास ना हो उसे आप स्किप कर सकते हैं अब सबसे पहले एक थोड़े बड़े बरतन में मिल्क को डाल कर इसे अच्छी तरह से खौला लेंगे इसको बनाने के लिए बरतन थोड़ा बड़ाई लें एक बर जब अच्छे से बॉइल हो जाए जैसा कि आप देख रहे हैं कि अच्छे से बॉइल हो चुका है तो अब इसमें लोग आड़ करेंगे चीनी जो की है 30 ग्राम तक अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ी जादा चीनी आड़ कर सकते हैं लेकिन रस्मलाई का टेस्ट अभी अच्छा आता है जब इसमें हलकी सी मिठास हो अगर यह बहुत जादा मीठी हो जाती तो रस्मलाई इतनी टेस्टी नहीं लगती इसलिए मैं इसमें 30 ग्राम एड़ करी हूँ आप 50 ग्राम तक एड़ कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा ज़दा मीठा पसंद हो इसमें अब एड़ करें कुछ सैफरन के स्ट्रैंड्स जिससे इसमें बहुत ही अच्छा यलोईश कलर आएगा और बहुत अच्छी खुश्बू आएगी अब सारे ड्राइफ फ्रूट्स इसमें अड़ कर लें थोड़े से ड्राइफ फ्रूट्स मैंने गार्निशिंग के लिए बचा के रखे हैं बाकी सारे मैं इसमें अड़ कर रही हूँ सारे के सारे एड़ कर दें, थोड़ा से पिस्ता, थोड़ा से बदाम और थोड़ा से काजू और अब इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे कुक करेंगे जब तक ये अपनी कौन्टिटी से आधा ना हो जाए इसे बीच मीच में लगातार चलाते रहें और देखते रहें जैसे जैसे टाइम गुजरता रहेगा आप देखेंगे कि इसका कलर चेंज होता जा रहा है ये येलो होता जा रहा है अब इसे कुक करते हुए 20 मिनिट हो गया है और आप देख सकते हैं कि ये काफी ठीक भी हो गया है और इसका color बहुत ही अच्छा yellow हो गया है इसे पांच मिनट और cook करेंगे और उसके बाद इसी consistency चेक करेंगे अब 20 मिनट हो चुके हैं देखिए इसी consistency बिल्कुल perfect है यह अपनी quantity से आधा हो चुका है और बहुत ही अच्छा color में हो चुका है तो चलिए अब हम लोग ब्रेट को ready कर लेते हैं अब सबसे पहले एक ब्रेट के slice लेंगे और glass के help से इसे gold shape देंगे अगर आपके पास shape देने वाले tools हैं तो आप उससे भी कोई भी shape दे सकते हैं अपनी मनपसंद का heart star इस तरह के tools आते हैं मेरे पास वह भी available नहीं है तो मैं इसे glass से round shape दे रही हूँ इसे इस तरह से gently press करते हुए round shape देंगे और इसे बाहर निकाल लेंगे और इसके बार इसे assemble करेंगे अब bread की slice जो हम लोगों ने cut करिए उसे इस तरह से plate पहले रख लेंगे उसके बाद जो हम लोग ने मलाई prepare की थी उसे इसके उपर इस तरह से डालते जाएंगे इसके उपर पोर करते रहेंगे यह जो मलाई है यह अभी warm है बिल्कुल ठंडी नहीं हुए है आपको गरम गरम में इसमें डालना है तो यह अच्छे से इसमें absorb हो जाएगा इसे कायदे से पोर कर देंगे और पूरा इसे इससे ढग देंगे और आप इस पर ड्राय फ्रूट्स और सैफरन डालके इसको गार्निश कर लेंगे और जैसा कि आप देख सकते हैं कि कितनी खुबसूरत और कितनी डिलिश्यस लग रही है इसे देखते हैं आपके मुमें बिल्कुल पानी आ रहा होगा इसका टेस्ट बिल्कुल मार्केट मिलने वाली रसम बलाई की तरह बनेगा वो भी जो ब्रेड आपके घर मौझूद है उससे आप इससे बहुत यह असानी से बना सकते हैं एक बार इससे जरूर ट्राय करें और आप बार बार इससे बनाना जरूर पसंद करेंगे और अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आयोते से लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप मेरे किसी भी टेस्टी रेसिपी को मिस्स न कर सकें फिल ओट्विक डिलिशेस और यम्मी डिश के साथ तिल देन बाई टेक कियर